Hello everyone and welcome back. इस ड्रामा के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। उससे पहले अगर इसका पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो I suggest पहले आपको उसे देख लेना चाहिए। So let's begin the explanation. इस ड्रामा की स्टार्टिंग वहीं से होती है जब हमारा लास्ट पार्ट खत्म हुआ था। मतलब यहाँ पर हम लीवी को देखते हैं जो कि एक परफेक्ट वाइफ बनने के लिए लेक्चर्स ले रही होती है। यहाँ पर मोमो से उसे बार बार डांट पड़ती है और वो उसे हर बार डांट लगाती हैं कि अगर तुम ऐसे करती रही तो तुम सिक्स प्रिंस के लिए कभी भी परफेक्ट वाइफ नहीं बन पाओगी। यहाँ पर लीवी मन में सोचती है कि बनना कैसे है, मेरे तो गले बांधा गया है उस खच्चर को। इसके बाद वो जैसे तैसे इसे तो निकाल लेती है। आफ्टर that dinner time आता है और उसे मोमो ने सिखाया था कि तुम जब तक खाना नहीं खा सकती जब तक तुम्हारे माय लॉर्ड खाना स्टार्ट ना करें। लीवी वेट करती है ताकि ये जंग जल्दी से स्टार्ट कर दे। इसके बाद इन जंग स्टार्ट करता है। आफ्टर that लीवी तो सारे खाने पे टूट पड़ती है और उसे मोमो ने ये भी कहा था तुम जब तक उस डिश को टच नहीं कर सकती जब तक इन जंग टच ना करे। इसके बाद इन जंग जैसे ही किसी डिश को टच करता है लीवी वो सारा का सारा उठाकर अपनी प्लेट में रख लेती है और जल्दी से खा जाती है। लास्ट में इंजंग देखता है कि लेवी तो सब कुछ खा रही है। इसके बाद उसका पेट तो उसे देखकर ही भर जाता है और कहता है कि ठीक है तुम खा लो। यहाँ पर लीवी उसे देखती है बिकॉज उसने लास्ट वाली डिश को टच नहीं किया था। आफ्टर that अपनी चॉपस्टिक से उसे टच कर कर चला जाता है और कहता है कि ठीक है प्रोसीड कर सकती हो, तुम सब खा जाओ। लीवी कहती है कि हाँ वेस्ट थोड़ी करेंगे, मैं खा जाऊंगी, चिंता मत करिए, आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, खाने के मामले में तो कभी भी नहीं। यहाँ पर सारी मेड्स और सर्वेंट लीवी को देखकर परेशान थे कि इतना कौन खा सकता है, बट लीवी है वो तो कुछ भी कर सकती है। उसके बाद लीवी इंजंग के पास आती है और कहती है कि I know कि हमारे बीच वैसे रिलेशनशिप नहीं है जैसे कि यूजुअली कपल में होते हैं, बट आप मुझे अपनी विशिंग लिस्ट बता दीजिए ताकि मैं आपकी सारी विशेष पूरी कर सकूं। वैसे भी आपके पास कम दिन बचे हुए हैं ना। तभी इंजंग कहता है कि तुम इस बात को हमेशा ऊपर क्यों लाती हो। लीवी कहती है क्योंकि मैं परेशान हूँ आपके लिए, इसीलिए। इसके बाद अगले दिन वो सारे पैलेस को फ्लावर से सजा देती है, मतलब वाइट और येलो फ्लावर से। और ये फ्लावर्स जब रखे जाते हैं जब किसी की डेथ हो जाती है, और वो ऐसा ही सीन क्रिएट करना चाहती थी बिकॉज इन जंग तो जल्दी ही जाने वाला है इस दुनिया से, उसके हिसाब से। इन जंग का एक पोर्ट्रेट भी बनाती है जिसे वो सामने टांग देती है और कहती है कि ये अब बिल्कुल अच्छा लग रहा है। तभी इन जंग कहता है कि तुमने सब क्या किया। यहाँ पर हम बात करें तो लीवेई ने सब कुछ प्लान कर लिया होता है। जंग जल्दी ही मरने वाला है, उसके बाद पहले तैयारियां करके रख लेती हूँ ना, उसकी पोर्ट्रेट भी बन गई, यहाँ पर फ्लावर्स भी आ गए ताकि बिल्कुल ऐसा वाला सीन लगे कि किसी की डेथ हुई है, ये काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ पर उसके सर्वेंट परेशान होते हैं कि आखिर लीवी ऐसा क्यों कर रही है। इंजंग को खुश करने के लिए उसे एक पपी भी लेकर देती है। यहाँ पे इंजंग सिर्फ और सिर्फ उस पपी को देखकर खुश हो जाता है बिकॉज उसे हमेशा से डॉग्स पसंद थे, पर सेकंड प्रिंस की एलर्जी की वजह से उसे कभी भी इस पैलेस में डॉग अलाउ नहीं किए गए। अब जब वो बड़ा हो गया है तो वो इस गिफ्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। आफ्टर दैट हम इंजंग के सर्वेंट को देखते हैं जो कि भागकर इंजंग के पास आता है और कहता है कि माय लॉर्ड, आपके लिए बहुत ही बुरी न्यूज़ है। अपनी वाइफ को देखिए, आखिर वो अपने पेरेंट्स को कैसे कैसे लेटर लिख रही है। यहाँ पर उसके लेटर देखते हैं, जिनको पता चलता है कि लेवी तो उसकी मरने की तैयारी कर रही है और लेटर पढ़ता है, उसमें लिखा होता है कि मॉम एंड डैड डिश बनाकर रख लेना, मैं जल्दी आने वाली हूँ बिकॉज़ मेरे हस्बैंड की डेथ होने वाली है। मॉम एंड डैड मेरे हस्बैंड की डेथ होने वाली है, ये सुनकर आपको बुरा लगेगा पर उसे अच्छा लग रहा है। और ये सुनकर उसका सर्वेंट पागल हो जाता है, बट इंजन कहता है कि इट्स ओके, उसे जो करना है करने दो। आखिर देखते हैं कि होने क्या वाला है। इंजन के आखिरी दिनों में लीवी उसका बहुत ख्याल रखती है, उसे अपने हाथों से खिलाती पिलाती है और यहाँ पर मोमो की डांट भी सुनती है। और उसके बाद वो कहती है कि डांट लो, मुझे जितना भी डांटना है, उसके बाद तो मैं यहाँ से भागने वाली हूँ, मतलब मेरे हस्बैंड की डेथ होने वाली है, मुझे ऑलरेडी मेरे घर भेज देंगे। बट इंजंग का लास्ट दिन आता ही नहीं है। उसके बाद फाइनली वो दिन आता है जिस दिन इंजंग की डेथ होने वाली है लीवी के हिसाब से। और उस दिन कुछ और नहीं बल्कि एग्ज़ाम होता है जो कि पर्सनली इंजंग के डैड लेने वाले हैं। इंजंग सारे क्वेश्चन के सही सही जवाब दे देता है और उसके बाद वो फर्स्ट रैंक पर आता है। आफ्टर दैट हम यहाँ पर लीवी को देखते हैं तो उसने सारी तैयारियाँ कर ली होती हैं। वो सफ़ेद कपड़े पहनकर और कागज़ जलाकर साथ में कटा हुआ प्याज लेकर रोने की कोशिश कर रही होती है और कहती है कि प्लीज़ मुझे कोई बचा लो, मेरे हस्बैंड नहीं रहे, मैं क्या करूँ, मैं तो बर्बाद हो गई, प्लीज़ कोई मुझे तो देखो, मैं कितनी दुखी हूँ। इसके बाद उसकी मेड आती है और कहती है कि योर हाइनेस आप ये क्या कर रही हैं। इसके बाद वो सब कुछ बुझा देती है। आफ्टर that लीवी से कहती है कि ये आप क्या कर रही हैं, आज तो खुशी का दिन है, आप ये सब क्यों कर रही हैं और आपने कपड़े क्यों पहने हैं, माय लॉर्ड तो एकदम ठीक ठाक है। उसके बाद यहाँ पर इंजंग की एंट्री होती है और जब लीवी इंजंग को देखती है तो एकदम शॉक हो जाती है। इसके बाद वो चलाना स्टार्ट कर देती है बिकॉज इंजंग उसके सामने जिंदा खड़ा हुआ था और कहती है ये हो कैसे सकता है, मरने वाले थे, इट्स इम्पॉसिबल। आफ्टर दैट वो वहीं पर गिर पड़ती है। तभी उसकी दोनों मेड उसे खड़ा करती है और कहती है कि योर हाइनेस आप ठीक तो है ना। आफ्टर दैट हम इंजंग को देखते हैं जो कि लीवी के लिखे हुए सारे लेटर्स के साथ बैठा होता है। तभी लीवी उसे सॉरी बोलती है और कहती है कि my lord I am really really sorry, मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था, दरअसल मुझसे गलती से हो गया, I am really sorry, मैं आज के बाद ऐसा कुछ भी नहीं करूँगी, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी और आपकी हर बात मानूंगी। क्या है ठीक है, प्लीज़ मुझे मारिएगा मत, मेरी लाइफ बहुत प्रीशियस है, आपसे भी ज़्यादा, नहीं आपसे ज़्यादा नहीं है बट मेरे लिए तो है। उसके बाद हम इंजन को देखते हैं जो कि लीवी को माफ़ कर देता है और कहता है कि कोई बात नहीं। अब दैट वो यहाँ पर सभी को भेज देता है और लीवी से अकेले में बात करता है और कहता है कि क्या तुम मुझे एक बात बताओगी। लीवी कहती है कि हाँ। तभी इंजन कहता है कि एकदम ऑनेस्ट होकर बताना। लीवी कहती है कि ओके। इसके बाद इंजन कहता है कि तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो, मतलब यहाँ पर जो लोग हैं पैलेस में वो मुझे बताते नहीं हैं एग्जैक्टली, मेरे मुंह पर तो कह भी नहीं पाते, तो क्या तुम मुझे बताओगी, I know कि तुम स्ट्रेट फॉरवर्ड हो। तभी यहाँ पर लीवी कहती है कि मैं सच बताऊँ, आप मुझे मारोगे तो नहीं। इंजन कहता है कि मैंने इतने दिनों से तुम्हें नहीं मारा तो आप क्यों मारूंगा। लीवी कहती है कि आप फिज़िकली काफ़ी वीक लगते हो लेकिन मेंटली बहुत स्ट्रांग हो, और यहाँ पर पैलेस में भी लोग यही सोचते हैं कि आप हमेशा मोस्टली गायब रहते हो और आप में उतनी पावर नहीं है कि आप फ्यूचर किंग बन सको। हाँ फ्यूचर किंग तो आप वैसे नहीं बनने वाले because second Prince को क्राउन प्रिंस बनाया गया है। इसके बाद वो चुप हो जाती है और कहती है कि मुझे इतना नहीं बोलना चाहिए था। तभी यहाँ पर इंजन कहता है कि it's okay, पहली बार किसी ने मुझसे खुलकर बात की है एंड इट्स रियली नाइस, चलो कोई नहीं, मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ। उसके बाद इंजेंग को फाइनली ली वे थोड़ी थोड़ी पसंद आने लगती है। इसके बाद वो अनाउंस करता है कि फाइनली इंजेंग और ली वे मैरिड कपल की तरह रहना स्टार्ट करेंगे। इसके बाद मोमो यहाँ पर आती है जिसकी लीवी को सिखाने वाली थी कि आज रात को उसे कैसे प्रिपेयर रहना है। यहाँ पर वो लीवी को बहुत ही बड़ा लेक्चर देती है कि पहले तो उसे बात लेना है, उसके बाद उसे मास्टर को परस्यू करना है। यहाँ पर लीवी उनका सारा लेक्चर सुनती है। उसके बाद काफ़ी एम्बेरस भी होती है कि उसे ये सब करना पड़ेगा क्या, आखिर इंजंग उसे अपनी वाइफ कैसे बना सकता है। और उसने तो पूरी कोशिश की कि इंजंग उसे पसंद ना करे और ये सब कैसे हो सकता है। तभी यहाँ पर वो परेशान होती है। तभी उसकी दोनों मेड उसके पास आती हैं। ये मेड उसके लिए काफ़ी काम भी कर देती हैं। यहाँ पर वो कहती हैं कि आपको माय लॉर्ड के साथ मैरिड रिलेशनशिप बनाना ही पड़ेगा, अगर कोई प्रिंसेस बेबी नहीं दे पाती तो उसके बाद वो उसे उसके घर भेज दिया जाता है। तब यहाँ पर लीवे को आइडिया आता है और कहती है कि ओ घर भेज देते हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पर इंजन को देखते हैं जो कि एकदम तैयार होकर लीवे के रूम में एंटर करने के लिए होता है। यहाँ पर उसके जो बाकी के भाई हैं वो उसे इनकरेज कर रहे होते हैं और कहते हैं कि बस यही तुम्हारा चांस है। इसके बाद इंजन काफ़ी तैयार होकर अंदर एंटर करता है। इसके बाद वो यहाँ पर लीवे को और उसकी दोनों सर्वेंट को देखता है और कहता है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रही हो। तभी वो कहती हैं कि माय लॉर्ड आप योर हाइनेस को नहीं देख सकते, उनका चेहरा थोड़ा बिगड़ गया है। इसके बाद वो रास्ते से हटती हैं तो हमें यहाँ पर लीवे को देखते हैं जिसने कि इतना तीखा खाना खाया, इतना तीखा खाना खाया कि उसके जो लिप्स हैं वो स्वेल कर गए होते हैं और उसका चेहरा एकदम डिसफिगर हो गया होता है। और ये चीज़ एकदम मेन रूल है, अगर फेस डिसफिगर हो जाए तो ये दरअसल माय लॉर्ड की इंसल्ट होती है। इंजेंग से सॉरी बोलती है और कहती है कि सारी सारी मेरी गलती थी, मुझे ही नहीं करना चाहिए था, I am really really sorry, इसीलिए आज तो हम मैरिड कपल नहीं बन सकते, तो कभी और देखते हैं। तभी यहाँ पर इंजेंग वहाँ से चला जाता है और कहता है कि ओके। आफ्टर that हम हाओजिया को देखते हैं कि शादी क्राउन प्रिंस से ही हुई होती है, मतलब हमारे सेकंड प्रिंस, उनकी एक और वाइफ रहती है जो कि हाओजिया को बिल्कुल ही पसंद नहीं करती बिकॉज वो नंबर वन सेड्यूस करने में है। और उसके बाद उसके हस्बैंड किसी और को प्यार करें तो ये किस वाइफ को पसंद आएगा। यहाँ पर वो काफ़ी जेलस भी होती है और हर टाइम हाओजिया को परेशान करती है, पर हाओजिया तो नंबर वन है, उसे इन चीज़ों की आदत है और वो इरादा पक्का कर कर आई थी कि वो बनेगी तो सिर्फ और सिर्फ क्वीन ही, नहीं तो उसका कोई मतलब ही नहीं है। और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching.